अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ Komal Naqvi, programme tea time with Komal में आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। अच्छा, टी टाइम में अक्सर मैं आपकी जो है वो मुलाकात करवाती हूँ डिफरेंट पर्सनालिटी से। डिफरेंट लोग आते हैं, हमारे साथ गपशप करते हैं, अपनी लाइफ के बारे में बताते हैं, हमारे बारे में जानते हैं, हमारे प्रोग्राम के बारे में जानते हैं, तो लाइट सी गुफ्तगू हम करते हैं। गुफ्तगू करने से पहले मैं थोड़ा सा जो ज़िक्र करना चाहूँगी कराची के कुछ हालात के बारे में। आ, हालात इस सेंस में कि डिफरेंट जगहों पे आप देख रहे हैं कि डिफरेंट पार्टीज़ की तरफ से धरने हो रहे हैं, काफ़ी सारी चीज़ें हेडल्स हो रही हैं और इसमें आ, कराची के जो हालात हैं वो काफ़ी कशीदा चल रहे हैं और इसके साथ साथ हालात के साथ साथ मौसम का भी थोड़ा सा मैं डिस्कस करूँगी क्योंकि कराची में सर्दी जो है वो अपनी एंट्री दे रही है। सर्दी जिस तरह से एंट्री देती है तो चीज़ें जो है वो चेंज होने लगती हैं, खाना पीना, रूटीन, पहनना ओढ़ना, सारी चीज़ें चेंज हो जाती हैं। हालात के बारे में ज़्यादा बात इसलिए नहीं करूँगी क्योंकि मेरे प्रोग्राम का फॉर्मेट ऐसा नहीं है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा बात करूँ। बस हल्की फुल्की बात करके हम आगे चलते हैं। आपको अपने मेहमानों से मिलवाती हूँ। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं जो मेहमान, उनका तारुफ आपसे करवाती हूँ। देखिए जी, फिटनेस ज़िंदगी ना बहुत ज़रूरी है। आ, इंसान फिट है, उसकी सेहत अच्छी है, ये बहुत अच्छी बात है। अगर आप फिट हैं तो आप हर चीज़ में फिट होंगे, हर चीज़ आप बड़े अच्छे तरीके से कर लेंगे। तो इसी से मुतालिक, इसी सारी चीज़ों से जुड़ते हुए एक पर्सनैलिटी मेरे पास मौजूद हैं, ठीक है, उनसे आपकी मुलाकात करवाती हूँ, उनसे गपशप करते हैं और जानते हैं उनकी रियलिटी के बारे में, उनकी लाइफ के बारे में, उनके पैशन के बारे में, उनके जॉब के बारे में। ज़्यादा लंबी बातें करती हूँ, आपकी मुलाकात करवाती हूँ। नवीद हाशमी पाकिस्तान के रेसलर हैं, इस वक्त हमारे पास मौजूद हैं। नवीद हाशमी, कैसे हैं आप?
शुक्र अल्लाह का, आप बताएं।
I am good. Naveed, wrestling का शौक है आपको?
जी बिल्कुल, बचपन से ही।
अच्छा, एक बड़ा ही आपका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है, you related to Pakistan army, ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें किस तरह से लेके चल रहे हैं आप?
जी बिल्कुल। जी। लेके इस तरह चलते हैं क्योंकि मैं वैसे भी वहाँ पर भी जो है करता हूँ। मेरी एक विशु फाइट होती है जो आर्मी के अंदर होती है, वहाँ पर भी शुक्र अल्लाह का सही है निज़ाम।
हाँ हम्म।
और यहाँ पर जो है ये मैं आर्मी से पहले मैंने Wrestling ज्वाइन की थी।
ओके।
जी, जब मैं 2017 में मैंने Wrestling ज्वाइन की है और जो आर्मी ज्वाइन की है मैंने वो की है दो साल पहले।
हम्म। दो साल पहले आपने ज्वाइन की है, ओके।
जी, तो Wrestling तो बहुत पहले से ही चल रही है, आर्मी से दो तीन साल पहले से चल रही है।
हम्म। हम्म। अच्छा, पाकिस्तान आर्मी में कितना टाइम हो गया आपको?
दो साल हो गए तकरीबन।
दो साल हो गए।
जी।
तो ये आ, अच्छा, मैंने सुना पाकिस्तान आर्मी की जो ट्रेनिंग है ना वो बड़ी ही मुश्किल होती है, ऐसा है?
जी बिल्कुल, बहुत टफ है।
अच्छा, टफ इंटरेस्टिंग भी होती होगी बहुत।
इंटरेस्टिंग होती है और बहुत सारे चीज़ें ऐसी आती हैं जहाँ पर बंदा तंग भी होता है और कुछ जगह ऐसी होती हैं जो बहुत मज़ा आता है।
अच्छा, लाइफ एक बंदा हमारे पास मौजूद है जो हमें जो अपनी जर्नी के बारे में बताएगा, इनसे पूछती हूँ।
एक और भी गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं, उनका भी आपसे तारुफ करवा देती हूँ, तो फिर हम जो है वो गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे दोनों के साथ। हमारे पास इस वक्त मौजूद हैं जनाब असलम साहब, लाइफ कोच हैं और लाइफ कोच के बारे में भी आज मैं जानूंगी, लेकिन सबसे पहले मैं अपने स्टूडियो में खुशामदीद कहती हूँ असलम साहब को। असलम साहब कैसे हैं आप?
अल्लाह का शुक्र जी, थैंक यू.
असलम साहब सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि लाइफ कोच का क्या मतलब है। हमारे व्यूअर्स को नहीं पता होगा ना, काफ़ी सारे लोग हैं उनको नहीं पता होता कि लाइफ कोच का क्या मतलब है। वो लाइफ का मतलब से वो ज़िंदगी समझते हैं, तो बताएं ज़रा क्या है लाइफ कोच का मतलब?
जी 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 अ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थैंक यू फॉर आस्किंग। और अ, देखें दुनिया के अंदर अ, हम भी जब लोगों से कहते हैं लाइफ कोच तो थोड़ा सा लोग हैरान हो जाते हैं कि what is a life coach.
Life coach,
Yes, देखिए टीचर्स होते हैं और टीचर और लाइफ कोच में बहुत ज़्यादा फ़र्क है।
ओके।
ओके जी, टीचर्स फॉर एग्जांपल वो होते हैं कि जो आपको एक कोर्स वर्क पढ़ाते हैं और उसमें आपका इम्तिहान लेते हैं, वहाँ जो आपके प्रॉब्लम्स होते हैं वो सॉल्व करते हैं, कोशिश करते हैं कि आप अच्छे ग्रेड्स के साथ एक एग्ज़ाम है उसको पास कर लें, ठीक है।
हम्म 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 हम्म
वो ज़्यादातर आपकी जो है वो चीज़ों गलतियों के ऊपर फोकस करते हैं।
हम्म
आपका उसका जो टोटल प्रोसेस होता है वो एग्ज़ाम बेस्ड होता है, ठीक है।
ठीक।
लेकिन लाइफ कोच क्यों ज़्यादा इम्पोर्टेंट है? ये लीडिंग इस वक्त जो है दुनिया में एक इंडस्ट्री है जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा काम, और ये एज भी लाइफ कोच की है ये, क्योंकि देखें अभी हर चीज़ डिजिटल हो गई है, हर चीज़ ऑनलाइन हो रही है।
ओके। हम्म हम्म
इवन आपको पता होगा कि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने भी अब जो है पीएचडी की शर्त ख़त्म कर दी।
हम्म बिल्कुल।
उन्होंने कहा कि ठीक है, अगर आपके पास नॉलेज है तो आप डायरेक्ट आके पीएचडी करें।
हम्म
तो इस इन हालात के अंदर ख़ास तौर पे जब ऑनलाइन कोविड के बाद ऐसे हालात पैदा हुए कि अब लोग जाके डायरेक्ट क्लासें नहीं ले सकते थे, चीज़ें ऑनलाइन हो गई, इसमें लाइफ कोचेस की और भी सिग्निफिकेंस बढ़ गई।
हम्म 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 हम्म
लाइफ कोचेस घर से बैठ के अपने क्लाइंट को ऑनलाइन डील कर सकते हैं।
ओके,
करेंगे क्या? देखिए लाइफ कोच जो है वो आपके अंदर जो आप करना चाहते हैं, where you are, first of all वो आपसे कुछ सवालात करेगा कि आप कहां पर हैं, कहां जाना चाहते हैं, ठीक है।
हम्म हम्म
And life coach is not a teacher, he is your partner.
हम्म Okay
Life coach जो है वो आपका गाइड है, आपका फ्रेंड है, और वो आपको आपकी गलतियों पे फोकस नहीं करेगा, वो आपको फास्ट फॉरवर्ड आपका जो है फीड फॉरवर्ड देगा आपको।
हम्म
यानी वो ये आपको बताएगा कि आपके अंदर अच्छी चीजें क्या हैं, कौन सी अच्छी चीजें मजीद डेवलप करके आप आगे जा सकते हैं।
ओके।
तो ये डिस्कवरी है जो इंसान के अंदर होती है। बहुत सारे लोग अपने आप को डिस्कवर नहीं कर, कर, कर पाते।
हम्म हम्म हम्म
लाइफ कोच आपके अंदर एक बहुत बड़ी दुनिया है, बहुत ज्यादा टैलेंट है, उस, उसको डिस्कवर करता है।
अच्छा, छो तो इस बहुत बड़ी चीज़ को एक छोटी सी उसमें बंद करते हैं कि लाइफ कोच आपको ये बताता है कि आपके अंदर खूबियाँ क्या क्या हैं, आप में टैलेंट क्या क्या है, क्या क्या चीज़ सामने आनी चाहिए आपकी। अच्छा, हमारे साथ इस वक्त नवीद हाशमी मौजूद हैं, पाकिस्तान के रेसलर हैं और पाकिस्तान आर्मी से भी इनका ताल्लुक है, तो इनसे जानते हैं इनकी जर्नी के बारे में। मुझे ज़रा बताएं नवीद अपने बारे में कि आपको कब लगा कि आपको जो है वो Wrestling स्टार्ट करनी चाहिए, शौक कैसे हुआ?
जी।
थोड़ा ख़तरनाक किस्म का शौक है ना?
रेस Wrestling तो ज़ाहिर सी बात है, इंजरी भी हो सकती है, जान भी जा सकती है।
हम्म।
<clears throat> बहुत सारे मामलात हैं, फिर घर वाले भी सपोर्ट नहीं करते, मेन चीज़ जो है। स्टार्टिंग में
हाँ देखिए ना, आप एक पहले तो आपका एक शोबा बड़ा आ, ऐसा है एहसास टाइप सा, पाकिस्तान आर्मी से रिलेटेड है आप, फिर आपको शौक भी Wrestling का है, तो आपके फैमिली कुछ नहीं कहती आपको?
जी। जी।
पिटाई विटाई कुछ नहीं होती?
कहते थे घर वाले, पिटाई तो पहले <laughs> बचपन में होती थी, उसके बाद तो अभी तो बड़ा हो गया हूँ, कुछ कोई कुछ नहीं कहता।
<laughs> हम्म।
लेकिन Wrestling मैंने आपको बताया ना, पहले Wrestling शुरू की थी, उस वक्त सपोर्ट नहीं था घर से बिल्कुल भी, लेकिन अभी तो शुक्र अल्लाह का दोनों जगह सपोर्ट मिल रहा है।
अच्छा। हम्म।
और रे-, Wrestling जो थी वो तो बचपन से ही पहला गेम ही मेरा Wrestling था।
अच्छा।
जब थोड़ा सा बड़ा हुआ, होश संभाला तो Wrestling ही कर रहा था बच्चों के साथ, तो इसी तरह ही शौक चढ़ गया Wrestling का।
अच्छा, तो कोच वोच हैं आपके जो आपको ट्रेन करते हैं?
जी, कोच हैं हमारे। जी।
अच्छा, मुझे ये बताएं, आप रिलेटेड है पाकिस्तान आर्मी से, उन्हीं के थ्रू है आपकी Wrestling या ये इसका सेशन कुछ अलग है?
जी। नहीं, मेरा जो करेक्टर है वो एज अ सोल्जर है।
एज अ सोल्जर है।
जी।
पाकिस्तान आर्मी में आने का भी शौक था?
जी बिल्कुल, दो शौक थे बचपन से ही, दोनों अल्लाह का शुक्र है पूरे कर लिए।
अच्छा, तो आपको ये सारी चीज़ें लेके चलना मुश्किल नहीं है बहुत ज़्यादा?
मु-, मुश्किल तो होता है, लेकिन अपने लिए करता है ना, इंसानों से खुशी मिलती है। जब मेहनत करके एक खुशी अलग होती है, मेहनत करने के बाद सुकून मिल जाता है। फिर
पहला जो आपने Wrestling आपका था, किसके साथ था आपका मुकाबला?
सबसे पहला जो मेरा मुकाबला हुआ था वो हुआ था तलहा अली के साथ, लेकिन जो मेरी वर्ल्ड चैम्पियनशिप का पहला मैच था वो था बिलाल अफरीदी द कोवो ब्रेंडन।
हम्म।
तो शुक्र अल्लाह के एम सी स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में मैंने उससे विनिंग ली थी और वर्ल्ड चैम्पियन बन गया था उस वक्त।
अच्छा, दैट्स गुड।
जी।
अच्छा, ज़रा मुझे बताएं ना, आप लोग अपनी फ़िटनेस का ख़्याल कैसे रखते हैं? मैंने सुना है कि आप लोगों का जो है वो खाना पीने का जो है ये सारी चीज़ें थोड़ी आप डाइट प्लान थोड़ा अलग होता है, ज़रा हमारे व्यूअर्स से भी बता शेयर करें ना, क्या है आप लोगों का डाइट प्लान?
जी, डाइट प्लान जो होता है। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल शेयर करना चाहूँगा। सुबह इतना जो है हम लोग खाते नहीं हैं कि लोगों को लगता है कि बीस बीस अंडे खाते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है भाई।
अच्छा, एक हाँ, ये मैं आपसे एक सवाल करना चाहूँगी। अच्छा, जो लोग कहते हैं कि जी हम वर्कआउट कर रहे हैं तो वो अंडे ले रहे हैं, वो चिकन ले रहे हैं, क्या ये ये चीज़ें हैं ऐसा लेनी पड़ती हैं?
जी। जी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लोग सोचते हैं, उनकी सोच होती है कि बीस बीस अंडे खाते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये होता है कि जो मेरा करेक्टर है, अभी जैसे मैं हाई फ्लायर हूँ तो मैं अपनी फ़िटनेस का अपने हिसाब से ध्यान रखूँगा, क्योंकि मुझे हाई फ्लाइंग भी तो करनी है ना।
हम्म। हम्म।
मैं ओवर वेट हो जाऊँगा, मैं टॉप रोप से जंप भी नहीं कर सकता हूँ। मतलब आपको हर बंदे को पता है क्योंकि हैवी वेट जो है हाई फ्लाइंग नहीं कर सकता, तो इस वजह से मैं अपनी फ़िटनेस का ख्याल रखता हूँ।
हम्म।
ये नहीं कि मैं मस्कुलर, मुझे अक्सर लोग कहते हैं यार आप रेसलर नहीं लगते हो, काफ़ी फिट हो, स्लिम हो।
अच्छा, यही सवाल ना मैं भी करने वाली थी। आ, पहले भी मेरे प्रोग्राम में जो है वो रेसलर्स आ चुके हैं, उनकी फिटनेस और आपकी फिटनेस बहुत अलग है।
जी। जी। जी बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि वो पावर हाउस हैं, क्योंकि करेक्टर्स होते हैं। अभी जिस जो काम मैं कर सकता हूँ रिंग के अंदर वो काम वो नहीं कर सकते हैं, जो काम वो कर सकते हैं वो काम मैं नहीं कर सकता हूँ। अभी सौ किलो का पत्थर हर बंदा नहीं उठा सकता, और ना ही हर बंदा नहीं, मैं नहीं उठा रहा हूँ, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको, क्योंकि पावर हाउस है, सौ किलो का पत्थर उठा रहा है।
आप उठा लेंगे? <laughs> अच्छा।
अब एक बंदा है जो without any lift, without any stairs वो बिल्डिंग पे चढ़ रहा है, तो दोनों की क्वालिटी तो ज़ाहिर है उनकी अपीयरेंस भी अलग अलग होगी।
हाँ। हम्म।
अभी हल्क है तो ज़ाहिर है पावर हाउस।
अच्छा नवीद, हमारे पास जो है ना लाइफ कोच मौजूद हैं इस वक्त, असलम साहब।
जी।
स्टूडेंट कैसे थे आप, अच्छे थे? ज़रा मैं इनसे असलम साहब से पूछूंगी ना, आप जो लाइफ कोच हैं, आप स्टूडेंट कैसे थे असलम साहब?
आ, बहुत ही शरारती स्टूडेंट था।
शरारती स्टूडेंट थे।
बिल्कुल जी। आ, और शुरू शुरू में आपको पता है कि ज़्यादा बच्चों को कहाँ इंटरेस्ट होता है पढ़ाई के अंदर, लेकिन ये कि जब चीज़ कोई टीचर हमें बताते थे बहुत ही, यानी क्लास में शरारती नहीं था, लेकिन टीचर जब हमें काम बोलते थे तो काम हम करते करते थे बिल्कुल अच्छे से।
हम्म।
उसके बाद
मतलब आप बड़े अच्छे होनहार किस्म के जो है वो स्टूडेंट थे, ऐसे ही?
हाँ, आउटस्टैंडिंग स्टूडेंट था बिल्कुल, ऑफ कोर्स।
आप कैसे स्टूडेंट थे नवीद?
मैं थोड़ा नालायक था लेकिन <laughs> गुजारा था, बैलेंस था।
नालायक थे। अच्छा, कि नालायक के ना दो सेंस होते हैं।
जी।
एक ये होता है कि बंदा जो है ना वो पढ़ाई में नालायक होता है, दूसरा ये होता है वो किसी काम में भी फिट नहीं होता, वो नालायक होता है। कौन से बंदा नालायक थे आप?
मतलब पढ़ाई में थोड़ा वीक था, इतना ज़्यादा वीक नहीं था लेकिन थोड़ा वीक था, क्यों झूठ बोलूँ।
अच्छा, मतलब थोड़े वीक थे।
<laughs> पढ़ाई लेकिन एक्टिविटी जो थी वो पूरे स्कूल के अंदर शुक्र है कोई पकड़ नहीं।
अभी अभी क्या प्रोजेक्ट, अभी क्या प्रोग्रेस है, कुछ उसमें बेहतरी आई?
नहीं, अभी तो बेहतरी है, अकल भी आ गई है। उस वक्त छोटा था स्कूल टाइम में, कॉलेज टाइम में अकल भी इतनी नहीं थी तो, लेकिन फिटनेस में और एक्टिविटीज़ जो होती हैं उसके अंदर पहले नंबर पे था पूरे कॉलेज के अंदर, पूरे स्कूल के अंदर।
हम्म। हम्म। अच्छा, अच्छे स्टूडेंट रहे।
जी। जी।
अच्छा, ज़रा मुझे अपनी ट्रेनिंग के बारे में तो बताएं। मैंने आप लोगों की ट्रेनिंग के बारे में ना सुना है बड़ी स्ट्रिक्ट होती है, है ना?
जी बिल्कुल।
तो ये स्टार्टिंग जब आपने लिया तो आप को लगता था कि आप आर्मी में जो है वो सेट हो पाएंगे, कर पाएंगे इसको?
मुझे बिल्कुल लगता था, लेकिन जो मेरे आसपास के लोग थे मुझे हमेशा कहते थे यार तुम भाग के आ जाओगे। अक्सर लोगों ने मुझे कहा, जिस दिन मैं लास्ट डे, मेरा जो पहला दिन था उसका ट्रेनिंग का, जब भी मुझे लोगों ने कहा यार आप भाग के आ जाओगे ना, मुश्किल है ट्रेनिंग और आप नहीं कर सकते हो, आप थोड़े पप्पू टाइप लग, मतलब थोड़ा चिकना टाइप लगते हो, <laughs> तो फिर मतलब थोड़ा फैशनेबल था
क्या क्या लगता है?
मम्मी डैडी टाइप।
जी, मम्मी डैडी इसको कहते हैं, मम्मी डैडी लगते हो।
अच्छा, मम्मी डैडी टाइप से, सही से ठीक हो गया।
तो इस तरह उन्होंने मुझे कहा आप भाग के आ जाओगे, लेकिन शुक्र है कि ऐसा कभी सोचा ही नहीं पूरी ट्रेनिंग में। लेकिन मुश्किलातें बहुत आती हैं ट्रेनिंग में, और
सबसे ज़्यादा हेडल्स क्या है, सबसे ज़्यादा मुश्किल क्या है वो बताएं।
फिजिकल बहुत मुश्किल होता है आर्मी में।
हाँ,
फिजिकल बहुत मुश्किल होता है, जब इंसान थक जाता है ना, फिजिकल फिर शुरू होता है।
हम्म। ओहो, मतलब आप जो है वो डरा रहे हैं हमारे जो बॉयज, अगर कोई आना चाह रहा है तो ना आए।
जी बिल्कुल। नहीं, डरा नहीं रहा हूँ आप, मैं तो आपकी बात का जवाब दे रहा हूँ। ये तो
कोई आसान चीज़ बताएं कि जिससे हमारे जो नौजवान लड़के जो आर्मी में जाना चाहते हैं ना, तो उनको आइडिया हो जाए कि नहीं जी हम इस तरह से जा सकते हैं।
जा सकते हैं बिल्कुल, बहुत आसान तरीका है, लेकिन अपनी जो फिटनेस है उसका ध्यान रखें। ये सिगरेट और ये इस तरह की चीज़ें जो नशे वगैरह होते हैं छोटे मोटे, इनका थोड़ा कम यूज़ करें, यूज़ ही ना करें पहली बात तो, अगर फिटनेस अच्छी रखनी है, क्योंकि जितनी अच्छी ट्रेनिंग करेंगे उतने अच्छे मार्क्स मिलेंगे।
हम्म। हम्म। एग्जैक्टली ऐसे ही है। अच्छा, बाज़ दफ़ा मैंने देखा है कि बंदा पूरा फिट भी होता है फिर भी वो आर्मी में फिट नहीं होता है, ऐसा क्यों है?
वो इसी तरह होता है ना, वो इस तरह की चीज़ें जैसे मैं स्मोकिंग करता हूँ तो मैं रनिंग नहीं कर सकता हूँ, ज़ाहिर है मैं थोड़ा भागूंगा सांस फूलेगा, मेरे जो फेफड़े हैं वो डार्क हो जाएंगे।
हाँ हाँ हाँ।
तो ये चीज़ें अंदर से इंसान को बिल्कुल खोखला कर वक्ती तौर पे हर चीज़ अच्छी लगती है, लेकिन फिर बाद में जब उसका साइड इफ़ेक्ट होता है तो इंसान फिर सोचता है मैं कहाँ जाऊँ।
हम्म। मीन्स कि अगर आपको शौक है पाकिस्तान आर्मी ज्वाइन करने का तो हर किस्म की उल्टी सीधी चीज़ से आपने दूर रहना है, ऐसा ही है। असलम साहब मुझे ये बताएं कि आ, आपका जो है आ, अभी किसी कॉलेज किसी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड जो है आप कर रहे हैं, तो क्या सबसे ज़्यादा बच्चों में आप क्या समझते हैं कि क्या किस चीज़ की कमी है? अभी जो स्टूडेंट्स आ रहे हैं आजकल, इनमें किस चीज़ की ज़्यादा कमी है?
जी जी।
Knowledge की कमी आप कहते हैं या बच्चों में कॉन्फिडेंस की कमी है, किस चीज़ की कमी है? And as a teacher, as a life coach.
जी देखें, कोविड के बाद स्पेशली जब स्टूडेंट्स दोबारा पढ़ने के लिए आए, आपको पता है कि काफ़ी घर में कन्फाइंड रहे, तो बाहर की एक्टिविटीज़ भी नहीं कर सके, तो ज़्यादा टेलीविज़न के साथ अटैच रहे टेली और उसकी वजह से स्टूडेंट्स का फोकस कम हो गया है।
हम्म। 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 अच्छा।
जी।
हम्म।
अब लोग स्टूडेंट्स जो हैं क्योंकि घर में बैठ बैठते थे, सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे थे, सोशल मीडिया का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं तो डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, यानी कि ज़ाहिर है अब स्टूडेंट्स का वो पहले वाला फोकस नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और रही बात कि किस तरह से इस स्टूडेंट्स को और बेहतर किया जाए, खाम इस बहुत सारी चीज़ें की जा सकती हैं। देखें अभी जैसे ज़माना बदल रहा है, हमें शायद अब ज़रूर टाइम आ गया कि हमें आ, बहुत सारी तब्दीलियों की ज़रूरत है।
हम्म।
अभी हमारा जो टोटल Education सिस्टम अगर आप उसको एनालाइज करें तो स्कूल्स कॉलेजेस में चले जाएं तो वो, वो सारा रट्टे का सिस्टम है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
टीचर भी आपको कॉपियों में दफन मिलेंगे, चेक करते हो स्टूडेंट्स भी।
नहीं, अब तो जो आजकल जो ट्रेंड चल रहा है वो तो ये चल रहा है कि बच्चे जो है वो सारी चीज़ें मोबाइल पे पढ़ रहे हैं।
जी जी जी, किताब पढ़ने का देखें, देखिए किताब जो है
एक हाँ, आप वो किताब का एक चला गया है ना, सब सारी चीज़ें जो है वो मोबाइल के ऊपर आ गई हैं।
जी जी जी
पढ़ रहे हैं तो वो मोबाइल के ज़रिए पढ़ रहे हैं, ग्रुप्स हैं, सारी चीज़ें।
जी।
आप आप लोगों का भी कुछ ऐसा है?
कि
कोई सेशन आप लोगों का भी मोबाइल के थ्रू चलता है?
नहीं, हमें तो मोबाइल अलाउ ही नहीं है।
अच्छा, मोबाइल अलाउ ही नहीं है।
जी, आर्मी में तो अलाउ नहीं है।
अच्छा, अ, इस बारे में भी मैं आपसे पूछती हूँ, मैंने सुना कि काफ़ी स्ट्रिक्टनेस होती है, स्ट्रिक्टनेस बड़ी मज़ेदार किस्म की होती है ना, लोग बड़ा इसको सुन के देख के एंजॉय करते हैं।
जी।
अ, एक ब्रेक ले रही हूँ, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो नवीद से पूछेंगे कि स्ट्रिक्टनेस क्या है पाकिस्तान आर्मी में। So stay with us, tea time with Komal.
Welcome back ji, tea time with Komal में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं नवीद हाशमी जो कि रेसलर हैं और उसके साथ हमारे साथ लाइफ कोच मौजूद हैं असलम साहब। असलम साहब हमें बता रहे थे कि स्टूडेंट्स का पढ़ने का तरीक़ाकार क्या हो गया है। अच्छा नवीद, मुझे आप ये बताएं कि अभी आपका जो नेक्स्ट कोई इवेंट है जिसमें आपके पेरेंट्स हैं?
जी बिल्कुल, आज शाम को इवेंट है जो शुरू होगा सात बजे शाम को, और हमारी एकेडमी के अंदर है।
हम्म। हम्म।
होना तो कहीं और था, लेकिन अभी कुछ मसले हैं जिस वजह से जो है, क्योंकि आपको पता है अभी जो हालात चल रहे हैं, इस वजह से जो है एकेडमी के अंदर ही रखा।
हम्म। अच्छा अच्छा नवीद, मुझे ना अपने Wrestling के हवाले से आप बताएं कि आ, बहुत सारे लोग हैं जो इसको ज्वाइन करना चाहते हैं पाकिस्तान में ना, बहुत सारे हमारे यंगस्टर हैं जिन्हें ज़्यादा Knowledge नहीं है कि अगर वो Wrestling की तरफ आएंगे तो, क्योंकि हमारे साथ जो कॉन्सेप्ट है वो ये सेट है कि सिर्फ आउट ऑफ द कंट्री ही ये गेम खेला जाता है, ठीक है, ये गेम होता है।
जी। जी ऐसा बिल्कुल भी नहीं।
तो इसके बारे में कुछ आप मेरे व्यूअर्स को बताएं, यंगस्टर को बताएं कि अगर वो इस तरफ आना चाहते हैं तो वो किस तरह से आ सकते हैं।
इजी तरीका है, हमारा जो पेज है वो फेसबुक पे भी है, इंस्टाग्राम पे भी है, R E W revolution instant wrestling, तो वहाँ पर आप कांटेक्ट करें, आपको कॉन्टैक्ट नंबर भी मिल जाएगा वहाँ पर, और आके उनसे बात करें, एडमिशन लें और ट्रेनिंग करें और अपने जो ड्रीम है उनको पूरा करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर Wrestling नहीं है, हमारे रेसलर जो हैं नेपाल जाकर भी विन करके आए और हमारे छः सात इवेंट जो है नेपाल में हो चुके हैं, और कितने इंटरनेशनल हमारे पाकिस्तान में आके हमारी कंपनी में परफॉर्म भी करके गए हैं।
हम्म। अच्छा, that's good. अच्छा,
और ये सिलसिला इंशाल्लाह अब आगे बढ़ता जाएगा, कम नहीं होगा।
ठीक। अच्छा, आपका भी पाकिस्तान से बाहर जाके हुआ है मुकाबला?
मेरा तो नहीं हुआ है क्योंकि मेरा पासपोर्ट इशू है थोड़ा ये।
हम्म। अच्छा, तो अभी कोई इरादा है इस किस्म का कि बाहर जाने का?
जी इरादा तो है क्योंकि, लेकिन मेरा पासपोर्ट का मैंने आपको फिर बताऊंगा क्योंकि हमें जो वीज़ा नहीं मिलता है अदर कंट्रीज़ का, क्योंकि ये होता है क्योंकि ये हमारा जो आर्मी का जो रूल है वो इस तरह ही होता है, क्योंकि वीज़ा नहीं मिलता है किसी भी सोल्जर को किसी अदर कंट्री का उनकी परमिशन के बगैर, एनओसी लेनी पड़ती है जो बहुत मुश्किल से मिलती है।
क्यों, ऐसा क्यों है? ओके, अच्छा, ये वाकई जो है ना रेसलर के लिए ये तो बड़ा अजीब सा हो गया कि एक बंदा जो इतनी मेहनत कर रहा है, इतनी एफर्ट कर रहा है, वो यहाँ से बाहर नहीं रह सकता।
जी। जी। जी, लेकिन यह है कि वहाँ से कोई रेसलर आता है उससे मैं लड़ सकता हूँ बिला झिझक।
अच्छा, तो अच्छा, मुझे अपने बारे में ये बताएं कि जब आपने Wrestling स्टार्ट की थी, आपका कोई कोच वगैरह है या खुद ही प्रैक्टिस की, खुद ही सारा कुछ किया?
जी। नहीं, ये कंपनी आर ई डब्ल्यू इसी के अंदर ट्रेनिंग की है, इसी के अंदर कोच है मेरा, उसामा अफरीदी नाम है उसका।
हम्म। ओके।
जी, वो Wrestling भी करते हैं, रिंग नेम उनका कुछ और है, लेकिन उनसे मैंने सीखा है, बहुत कुछ सीखा है। उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट भी किया Wrestling में और बहुत कम टाइम में अच्छा ट्रेन करा है मुझे, और मुझे जब मेरी चैम्पियनशिप तक का सफ़र उनके साथ रहा, मुझे गाइड करते रहे वो हमेशा।
अच्छा, चैंपियनशिप तक आपके साथ रहे हैं वो।
जी।
अच्छा, मुझे ये बताएं कि डिफरेंट जो बॉक्सर्स हैं, जो रेसलर्स हैं, उनके डिफरेंट डिफरेंट नाम होते हैं।
जी बिल्कुल।
आपका भी कोई ऐसा नाम है?
मेरा है ना द नोम।
मीनिंग बताएं मुझे इसके।
नोम कोई मीनिंग तो नहीं है इसके, क्योंकि मुझे बचपन में छोटा था तो घर वाले मुझे नोम कह के बुलाते थे, तो नोम कह के बुलाते थे तो उन्हें आदत पड़ गई थी नोम कहने की।
हम्म।
तो ऐसा हुआ एक दिन कि मेरा जो एरिया है मुझे हर बंदा नोम कह के बुलाने लग गया। और नवीद अभी अक्सर कितने ऐसे लोग हैं इनको मेरा नाम नवीद पता ही नहीं है। कितने ऐसे रिश्तेदार मतलब दूर के उनको भी नहीं पता कि इसका नाम नवीद है, वो नोम के नाम से जानते हैं। और नाम तो सबको ही अच्छा लगता है अपना, तो फिर
बिल्कुल। अच्छा, मीन्स कि आपका जो निक नेम था आपने उसी को ही अपना रिंग नेम बना दिया।
रिंग नेम बना दिया।
That's good. अच्छा, पेरेंट्स की तरफ से आपको इजाज़त मिल गई वो ये Wrestling करने की, क्योंकि काफ़ी खतरनाक किस्म का गेम है ये।
जी इंजरी भी हुई थी मेरी, एक एक बार शोल्डर मेरा इंजर्ड हो गया था बहुत बुरा, तो घर वालों ने फिर मुझे घर बिठा लिया।
हम्म।
फिर छः महीने मुझे उन्होंने निकलने ही नहीं दिया Wrestling के लिए।
ओके।
फिर छः महीने बाद फिर एक इवेंट आया तो मैं फिर ज़िद करके चला ही गया।
हम्म।
फिर अभी तो सपोर्ट करते हैं, अभी तो शुक्र है अल्लाह का।
अच्छा, अभी वो आपके फेवर में रहते हैं, कुछ नहीं कहते?
जी नहीं, अभी कुछ नहीं कहते हैं।
अच्छा, हमारे साथ असलम साहब मौजूद हैं। असलम साहब, मुझे बताएं अभी कहाँ कहाँ आपके जो है वो पढ़ाने का आप चल रहा है मामला स्टूडेंट्स का?
जी जी देखें, एक तो जाहिर सी बात है हम इदारे के साथ मुंसलिक हैं, तो वो तो एक सिस्टम चलता है, लेकिन उसके अलावा जो, क्योंकि वहाँ तो जाहिर सी बात है हम लोग जो कोर्स है, जो बोर्ड का कोर्स है वो पढ़ाते हैं, यूनिवर्सिटी का कोर्स है वो पढ़ाते हैं, लेकिन ये लाइफ कोचिंग जो है ये एक नई चीज़ है जो कि पाकिस्तान में इतना ज़्यादा लोगों का, लेकिन देखें प्रॉब्लम ये होता है कि क्यों लाइफ कोचेज ज़रूरी हैं।
अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
जब हमारे बच्चे किसी काम को करने की कोशिश करते हैं और समटाइम्स वो नेविगेट नहीं कर पाते, जब मुश्किल आती है उनके ऊपर, जब मुश्किल आती है तो वो घबरा जाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अब हमारे यहाँ एक ऐसा मैकेनिज्म नहीं है, हमारे यहाँ इस तरह की Education नहीं है। फॉर एग्जांपल मतलब प्रेशर को कैसे बर्दाश्त किया जाए, प्रेशर सिचुएशन है, प्रेशर को कैसे अब्जॉर्ब किया जाए।
हम्म। ओके।
अच्छा जी, ऑल ऑफ सडन आपको एक मुश्किल फैसला लेना है, how to take a good decision.
Hmm.
For example you are working, you are failing, but how to convert your failure into the success.
hmm. हम्म।
ठीक है, तो बहुत सारे सवालात ऐसे होते हैं जिंदगी के अंदर कि जिसके अंदर बहुत सारे, जैसे मैंने पहले भी आपको कहा कि it's all about the discovery.
हम्म। हम्म।
Life coach is a your friend.
हम्म।
वो आपके आपके अंदर जो जो आपका टैलेंट है उसको एक्सप्लोर करेगा और आपको बताएगा, आपको इनकरेज करेगा, आपको जैसे जीपीआरएस काम करता है कि वो आपको बता देता है कि wherever you are, what is your problem, आप कहीं लॉस्ट हो गए।
हम्म। हम्म।
क्योंकि देखिए हम लाइफ के अंदर हम सब लोग कभी ना कभी स्टक होते हैं।
हम्म।
We all face, nobody is immune to
बिल्कुल। hmm.
to the happiness everyone faces the difficult situation तो इन ऐसी सिचुएशंस के अंदर जो लाइफ कोचेज आते हैं वो आपको सेल्फ डिस्कवरी भी करते हैं, वो आपकी स्ट्रेंथ को भी देखते हैं और आपके अंदर जो पॉजिटिव चीज़ें होती हैं, जो आपका टैलेंट होता है, उसको पॉलिश करने में आपकी मदद करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो आपको क्रिटिसाइज नहीं करते, वो आपको आ, मतलब बहुत ज़्यादा आपको ये नहीं एज अ टीचर नहीं करते, वो आपके फ्रेंड बन के, कंपेनियन बन के, पार्टनर बन के through the journey of success they teach you, okay you want to go there, that's your target.
हम्म। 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 हम्म।
They will ask you the question, they very very important question, because and then they will tell you now what is the method, how can you uh, get there, वहां कैसे जा सकते हैं आप, कैसे उस चीज को अचीव कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे सवालात का जवाबात हम सब लोगों को नहीं आते, ये नेचुरल सी बात है।
हम्म। अच्छा, स्टूडेंट्स ना बहुत ज़्यादा आप, आपने देखा होगा कि शाय टाइप से भी होते हैं, तो वो अपने जो मैसेज है, ये जो जानना चाहते हैं, जो पूछना चाहते हैं, वो कन्वे नहीं कर सकते हैं। तो उनको स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए, उनमें हिम्मत पैदा करने के लिए क्या आप टीच करते हैं उनको?
जी देखें, हिम्मत आ, कैसे पैदा की जाए, जिसको कहते हैं इंडोरेंस।
हम्म। एडवांस, राइट।
इंडोरेंस कैसे, रेजिस्टेंस कैसे पैदा की जाए, इसके देखें, इसका सिंपल फार्मूला जो है, एक्सरसाइज करें, एक्सरसाइज करने से आपकी इंडोरेंस बढ़ेगी।
हम्म।
आ, अच्छा सोचें, पॉजिटिव थिंकिंग से।
हम्म।
अच्छा, आप फॉर एग्जांपल अगर आप, आप अगर एक आदमी आ, किसी के बारे में बुरा सोच रहा है तो भी अपने आप को टॉर्चर कर रहा है।
हम्म। हम्म।
पॉजिटिव सोचने से भी आपकी रेजिस्टेंस बढ़ेगी।
अच्छा।
और अच्छा होप करने से, अच्छी उम्मीद रखने से, वेल विशर बनने से, कंटेंट होने से, दूसरों को एनकरेज करने से, समटाइम्स आपकी सक्सेस नहीं, समटाइम दूसरों की सक्सेस सेलिब्रेट करने से।
हम्म।
और
अच्छा, ये भी तो एक बड़ा मुश्किल काम है ना कि हमें किसी की सक्सेस भी बर्दाश्त नहीं होती ना।
जी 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 लेकिन हाँ,
<laughs> ये भी एक बड़ा डिफिकल्ट चीज़ है कि एक बंदा जो है वो बड़े कामयाबी की तरफ जा रहा है तो वो भी हजम नहीं होता ना, क्या करें, ये भी एक सिनेरियो है हमारे पास।
लेकिन ये देखें ना मैम, ये वो चीज़ें हैं, देखें दो सब्जेक्ट्स हैं जो लाइफ कोच बहुत सीरियसली पढ़ता है।
हम्म।
एक साइकोलॉजी जिसके अंदर ब्रेन साइंसेस होती हैं कि what is the manager of the information is our mind.
हम्म। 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 हम्म।
अच्छा, माइंड सेट कि, कितने किस्म के होते हैं?
हम्म।
फिक्स माइंड सेट होते हैं और फ्लेक्सिबल माइंड सेट होते हैं, ठीक है, डिफ्यूज माइंड सेट।
हम्म। अच्छा, ये फ्लेक्सिबल माइंड क्या है, जरा इसके बारे में मुझे बताएं।
देखिए फ्लेक्सिबिलिटी, अब क्योंकि मैं ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के स्किल्स के ऊपर भी काफ़ी काम करता हूँ, तो उसमें एक चीज़ है flexibility, flexible and adjustable.
अच्छा। Okay.
Fortune 500 magazine के अंदर उन्होंने रिसर्च निकाली, उन्होंने कहा कि इस सेंचुरी के अंदर ये फ्लेक्सिबल जी फ्लेक्सिबिलिटी जो है ये एक ऐसी क्वालिटी है कि जो नौजवानों के अंदर आनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
फॉर एग्जांपल देखें।
नौजवान हमारे पास मौजूद है ना, नवीद इस बारे में क्या
जी।
जी।
कहेंगे आप?
सर बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, जिस तरह बता रहे हैं कि फ्लेक्सिबिलिटी होती है इंसान के अंदर, मतलब जिन्होंने इन्होंने जो बात पहले कही थी मैंने बड़ी गौर से सुनी वो बात, जो ये कहते हैं एक्सरसाइज करें, ठीक है, उससे इंसान की जो है ना अंदर की जो पावर होती है वो बदलती है, उसकी जो सोच होती है वो अगर उसकी स्ट्रांग होगी ना सोच, तो इंसान कुछ भी कर सकता है, उसको पावर मिलेगी, अपनी सोच से पावर होती है।
हम्म। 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 हम्म।
अगर आपने सोच लिया ना कि मैं हार गया हूँ तो आप जीत ही नहीं सकते हो, क्योंकि आपने सोच ही ऐसी बना ली कि मैं हार गया हूँ तो जाहिर सी बात है आप हार गए हो।
हम्म। अच्छा, एक अच्छा रेसलर बनने के लिए एक्सरसाइज, वर्कआउट कितना ज़रूरी है?
बहुत ज़रूरी है। और नॉर्मल लाइफ में तकरीबन मैं दिन में एक घंटा सुबह करता हूँ, जिसको फिज़िकल मतलब फिटनेस ही कहते हैं।
कितने घंटे वर्कआउट कितने घंटे करते हैं आप? हाँ।
लेकिन जो होती है ना कि हमारी तो करेक्टर के हिसाब से होती है, जैसे अगर मैं बॉडी बिल्डिंग कर रहा हूँ तो अलग चीज़ है ना, बिल्कुल बॉडी बिल्डिंग
हम्म। अच्छा, ये क्या कैटेगरीज ये अलग अलग होती हैं?
जी कैटेगरीज अलग होती है ना ये, क्योंकि करेक्टर होता है। अभी जो मूव मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ रिंग के अंदर, उसको मारने के लिए मेरे अंदर एबिलिटी होनी चाहिए।
हम्म।
एबिलिटी नहीं नहीं लगा सकता हूँ मैं, बैक फ्लिप कोई ले सकता है <clears throat> कोई किसी का नब्बे किलो वज़न है, नाइन्टी के जी, तो वो बैक फ्लिप नहीं ले सकता है, उसे बहुत मुश्किल होगी।
हम्म।
तो मैं टॉप रोप से बैक फ्लिप लेना चाहूँ तो ले सकता हूँ, क्योंकि मैं स्लिम हूँ और मैं अपने आप को उस तरह ट्रेन कर रहा हूँ, अपनी बॉडी को, अपनी फिटनेस को उस हिसाब से ट्रेन कर रहा हूँ कि मैं जैसा करेक्टर उसमें पूरा उतरूँ, और मज़ा ही जब आता है Wrestling में।
हम्म। हम्म। हम्म।
Wrestling बहुत अपडेट हो गई है अभी, और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ चला गया।
अच्छा, क्या क्या चेंजिंग क्या क्या आई है उसमें? अपग्रेड जो आप कह रहे हैं तो उसमें चेंजिंग क्या क्या है?
ये Wrestling जो चेंज हुई है इसके अंदर बिल्कुल ऐसा है, क्योंकि पहले जो रेसलर्स होते थे पावर हाउस ज़्यादातर होते थे और बहुत स्लो स्लो Wrestling चलती थी।
हाँ। Power house, power house, slow slow like
स्लो मतलब पावर हाउस से मुराद के बहुत पावरफुल होते थे, सही उनमें जान होती थी, मोटे मोटे होते थे और सही उठा पटक होती थी।
हम्म।
अभी Wrestling बहुत फास्ट हो गई है, अभी इतनी फास्ट हो गई है कि देखने वाले को अपनी आंखों पे यकीन नहीं होता कि हो क्या रहा है मेरे सामने, ये हो क्या रहा है इस तरह।
अच्छा। हाँ। अच्छा, इतनी ज़्यादा चेंजिंग आ गई इसमें।
जी बिल्कुल, इतनी फास्ट हो गई है Wrestling और मूव्स इतने फास्ट हो गए हैं, इतनी हाई फ्लाइंग आ गई है उसके अंदर, जिसको आप जिम्नास्टिक के नाम से भी जानते होगे।
हम्म। हम्म।
तो मतलब वो चीज़ें ऐड हो गई तो Wrestling एक खूबसूरत सा गेम बन गया। उसके अंदर फिर करेक्टर्स भी थोड़े मतलब स्लिम आ गए, जाहिर है, क्योंकि हैवी वेट बंदा नहीं कर सकता।
अच्छा, ये तो इतनी मार धाड़ जो आप लोग करते हैं, तो ये आप लोगों को फील नहीं होता कि यार इससे कोई बंदा बुरी तरह से एक्सपायर भी हो सकता है?
जी बंदा एक्सपायर हो सकता है, लेकिन जो फील की आप बात कर रही हैं ना, वो तकरीबन पंद्रह घंटे बाद फील होता है।
हाँ।
मेडिकल साइंस के मुताबिक भी जब इंसान कोई इस तरह की एक्टिविटी करता है ना, उसको पंद्रह घंटे बाद पता लगता है कि मेरे साथ कुछ हुआ था।
हम्म। अच्छा, सबसे ज्यादा आपकी पिटाई किस रेसलर ने की थी?
सबसे ज़्यादा
हाँ।
सबसे ज़्यादा तो मेरी पिटाई की कबू ब्रेंडन ने, लेकिन बदला पूरा पूरा मैंने उससे लिया है।
अच्छा। अच्छा, जरा मुझे बताइए क्या है आपकी स्टोरी, जरा मैं सुनूं।
स्टोरी मेरी है कि जैसे आपने बताया कि किसी की प्रोग्रेस बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो उस बंदे से मेरी जो सक्सेस है वो बर्दाश्त नहीं होती है।
एग्जैक्टली। अच्छा।
जी, तो इस वजह से जो है वो बार बार अपनी कोशिशें करते हैं, लेकिन फिर जो है उनको मुंह तोड़ जवाब मिलता है और वो चले जाते हैं।
अच्छा, सिक्स एक्स जो है ना वो हासिल करने के लिए इंसान बड़ी मेहनत करता है और जो सेकंड पर्सन है ज़ाहिर है उसको थोड़ा हज़म करने में तो डाइजेस्ट करने में तो मसला होगा ही।
जी।
तो अच्छा, हम बात कर रहे थे थोड़ा सा Education के हवाले से भी। असलम साहब मुझे ये बताएं कि अभी जो स्टूडेंट्स हैं उनका सिनेरियो डिफरेंट हो चुका है, पढ़ने का स्टाइल चेंज हो चुका है, कि हमारे पास ऐसा कौन सा नया तरीका है कि जिसके ज़रिए हम स्टूडेंट्स में जो है वो अवेयरनेस ज़्यादा ला सकें, क्योंकि उनको नहीं मालूम होता कि वो जिस फील्ड में है, जिस तरफ जा रहे हैं, क्या वो वे ठीक है या नहीं है, तो उसको किस तरह से गाइड करते हैं आप?
देखते हैं ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के अंदर जो हमारी ये तालीम है, जो Education है, आ, ये इस तरह की Education है कि इसमें क्रिएटिविटी नहीं है, इसके अंदर इनोवेशन नहीं है, इसके अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स पे काम नहीं होता, इसके अंदर आइडियाज़ पे काम नहीं आता होता।
हम्म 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 हम्म
ठीक है, ये एज है आइडियाज़ की। इंफॉर्मेशन अनफॉर्चुनेटली हम अभी भी इंफॉर्मेशन के पीछे पड़े हुए हैं।
ठीक है।
और जैसे कि एक और प्रोग्राम में भी मैंने कहा था कि this is the age of question, हम अभी भी आंसर्स के पीछे पड़े हुए हैं।
हम्म
अभी जो जो चीज़ें जिनकी ज़्यादा ज़रूरत है, रिसर्च ये बताती है कि किसी भी आदमी के कामयाब होने के लिए हम लोग बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं, स्टूडेंट्स को बहुत लिखवाते हैं।
हम्म हम्म हम्म
लिखने का जो आ, जो कामयाबी के अंदर जो रेशो है, परसेंटेज है, वो नाइन परसेंट है उसकी इंपॉर्टेंस।
हम्म अच्छा।
और इसी तरह से पढ़ने की जो परसेंटेज है वो पंद्रह परसेंट है।
ओके।
पंद्रह परसेंट अगर आप पढ़ेंगे तो पंद्रह परसेंट जो है वो आपकी कामयाबी के अंदर उस वो रोल प्ले करेगा।
हम्म ओके।
इसके अलावा जो स्पोकन स्किल्स हैं आपके, यानी योर एबिलिटी टू स्पीक, जिसको कम्युनिकेशन स्किल्स कहते हैं, अनफॉर्चुनेटली बोलने के ऊपर हमारे पूरे कोर्स के अंदर जीरो नंबर है, आ, उसकी जो रेशो है तीस परसेंट है।
हम्म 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 अच्छा।
अच्छा, फोर्टी फाइव परसेंट जो है वो है लिसनिंग के ऊपर।
हम्म हम्म
हम ये समझते हैं कि जब हम आ, शायद सुन रहे होते हैं तो आ, हम कंट्रोल में नहीं है। देखिए, जो आदमी, जैसे अब हम इसी शो के अंदर बैठे हुए हैं, आ, जो आप लोग सुन रहे हैं, आप लोग बेटर पोजीशन में हैं, यू आर इन पावर.
हम्म हम्म ओके।
बोलने वाला पावर में नहीं है, क्योंकि देखें जो लिसनिंग है उसका 45 परसेंट रेशो है लाइफ के अंदर कामयाबी के लिए।
ओके।
इसलिए कि if you are not a good listener, you can never learn anything.
hmm
If you want to learn anything, अगर कुछ भी आप सीखना चाहते हैं जिंदगी के
anything.
जी।
अंदर, you have to be a listening ninja.
हम्म बिल्कुल। देखिए जी, कोई भी चीज़ सीखने, समझने के लिए, जानने के लिए आपको सुनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक आप सुनेंगे नहीं तो आपको समझ कैसे आएगा। इसी चीज़ को मैं एक ब्रेक के बाद कंटिन्यू करूँगी, हम सबसे पूछेंगे कि हम किस तरह से बेटर तरीके से सुन सकते हैं। So stay with us, Tea Time With Komal.
Welcome back जी, Tea Time With Komal में एक बार फिर आपको खुश आमदीद। अच्छा, हम बात कर रहे थे असलम साहब से कि किस तरह से हम अच्छे तरीके से सुन सकते हैं, क्योंकि हमारे पास ये सलाहियत भी तो बड़ी कम है ना कि हम सुनते समझते ही नहीं हैं। किसी की सुनेंगे तो कुछ समझ में आएगा ना हमें।
जी जी।
तो बेटर तरीके से स्टूडेंट्स किस तरह से सुन सकते हैं, क्योंकि बाज़ दफ़ा स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं ना, यार कितना बोल रहा है टीचर, दिमाग ही ख़राब कर दिया इसने। तो क्या आप क्या मैसेज देंगे स्टूडेंट्स को कि आप सुने समझे किस तरह से?
देखिए, अल्लाह ताला ने हमें दो कान दिए हैं, एक ज़ुबान दी है।
हम्म।
रिसर्च ये बताती है कि हम ढाई सौ लफ्ज़ जो है बोल सकते हैं, लेकिन पाँच सौ लफ्ज़ हम सुन सकते हैं।
ओके।
अच्छा, लिसनिंग जो है इट्स एन आर्ट।
हम्म।
लिसनिंग सुनने से, जैसे कोई चीज़ भी है, जैसे सर है Wrestling करते हैं तो जितनी प्रैक्टिस करते हैं उतनी ज़्यादा इंडोरेंस बढ़ती है।
हम्म। हम्म।
जी।
हम्म।
इसी तरह से जितना हम सुनने की प्रैक्टिस करेंगे हमारी लिसनिंग कैपेसिटी बढ़ेगी।
हम्म।
इसकी भी प्रैक्टिस है, ठीक है। दूसरी बात है कि what is the best listening.
हम्म।
Best listening उसको कहते हैं कि जब आप अपने आइडियाज और सोच को बिल्कुल साइड पे रखें, अगला आदमी बोल रहा है, आप अपना जो भी सोच है उसको साइड पे रखें, उस पर ध्यान दें, जिसको कहते हैं लिसनिंग विद एम्पैथी।
हम्म। हम्म। ठीक है। ओके।
यानी कि मैं आपकी जगह पे आके आपको सुनूं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको पेन हो रहा है, मुझे कहें कि सर मुझे पेन हो रहा है, अच्छा मैं बोला अच्छा पेन हो रहा है, अगर मैं इस तरह से सुन रहा हूँ तो आपको बुरा लगेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, अगर मैं वाकई आप, अच्छा जी आपको पेन हो रहा है, तो आपको लगे कि वाकई जब सर, इससे मैं ये बात कर रही हूँ, सर को भी महसूस हो रहा है कि शायद ये पेन सर को हो रहा है, यानी आपकी जगह पे आके सुनना।
हम्म। हम्म। हम्म।
और देखें हमारा जो ब्रेन है इसी तरह से वाइड है। मैं ब्रेन साइंसेस पे भी जाहिर सी बात है मैं काफ़ी स्टडी करता हूँ कि how does our brain work.
हम्म। हम्म।
हमारा अल्लाह ताला ने जो ब्रेन जो जो डिज़ाइन किया है फोकस, वो वो मल्टीटास्किंग के लिए नहीं किया, सिंगल टास्किंग के लिए किया है।
हम्म। हम्म।
हमारा दिमाग भी एक टाइम में एक ही बंदे की एक ही बात सुन सकता है।
हम्म।
जब हम ज़्यादा फोकस नहीं करते, लिसनिंग में क्या करना पड़ेगा आपको, देखिए ना, लिसनिंग और हेयरिंग में बहुत फर्क है।
हम्म। हम्म।
हेयरिंग तो ये कि सब कुछ जो आवाज़ें आ रही है आप सुन रहे हैं, लिसनिंग सिलेक्टिव है, आप अपनी एनर्जी लगाते हैं।
आप सुन रहे हैं। हम्म। हम्म।
Once you listen you pay attention, आप उसके अंदर एनर्जी, आपकी एनर्जी इन्वेस्ट होती है तो सुनते हैं।
hmm. हम्म। हम्म।
तो ये काफी एनर्जी कंज्यूमिंग प्रोसेस है, इसलिए हमारा दिमाग हमें कहता है कि बोलो, सुनो नहीं ज्यादा।
अच्छा, बोलो एनर्जी से नवीद आपकी तरफ आती हूँ।
जी।
एनर्जी
जी।
बहुत ज़रूरी है आप लोगों के Wrestling के लिए, तो क्या क्या ऐसा चीज़ जो है वो आप कहते हैं कि डाइट में होनी चाहिए जिससे एनर्जी बहुत ज़्यादा है?
जी। जी। बिल्कुल एनर्जेटिक डाइट लेनी चाहिए। जैसे शाम के टाइम आप लाजमी फ्रूट चाट यूज़ करें, खाएं उसे।
फ्रूट चाट।
जी बिल्कुल, उससे आप थोड़ा एनर्जेटिक रहेंगे।
अच्छा।
आपकी जो अक्सर ऐसा होता है लोग बैठते हैं वो यार उठने का दिल नहीं कर रहा, तो ये वाला काम जो ये ख़त्म हो जाता है।
हाँ हाँ। अच्छा।
जी, और एनर्जेटिक से मुराद ये भी हो हो सकता है कि अपने जो खाने पीने के टाइमिंग है उसको आप देखें कि खाने का टाइम है या नहीं।
हम्म।
<clears throat> क्योंकि अक्सर रात को मैं उठता हूँ तो अगर मुझे भूख लगी है तो ये मुझे चाहिए कुछ हल्का फुल्का खा लूँ, ये नहीं कि मैं पेट भर के खा लूँ और सो जाऊँ।
हम्म। हम्म।
मतलब इस तरह हम जो है अपनी ज़िम्मेदार खुद होते हैं अपनी फिटनेस के, अपनी जो बॉडी की लैंग्वेज होती है उसके भी ज़िम्मेदार हम खुद होते हैं, क्योंकि हमारे अंदर इतनी एनर्जी नहीं होती कि हम खड़े होकर किसी से ठीक बात भी करना।
हम्म। हम्म।
अक्सर लोगों को देखा है वो खड़े होते हैं इस तरह ही खड़े होते हैं, मतलब अधमरे से बिल्कुल।
हम्म। हम्म।
तो ये हम खुद ही अपने साथ जिम्मेदार होते हैं। ये जो हमारी बॉडी स्ट्रक्चर अल्लाह ने दिया है बहुत खूबसूरत दिया है, इसके ज़िम्मेदार हम खुद हैं।
हम्म।
इसको हम किस तरह चलाना है ये सारी हमारे ऊपर डिपेंड करती हैं बातें, इसे हम किस तरह यूज़ करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सारा अपने ऊपर होता है। इंसान की निज़ाम, रूटीन, डेली रूटीन इंसान की किस तरह होनी चाहिए।
आपका क्या है डेली रूटीन, क्या है, क्या है, क्या वर्कआउट है, क्या खाने पीने की रूटीन है, किस तरह से आपने इतना माशाल्लाह फिट हैं, किस तरह से आपने फिट फिट रखा हुआ खुद को?
तो ये तो बिल्कुल बहुत लंबी चौड़ी बात है, लेकिन मैं आपको शॉर्टकट में बताऊंगा।
<laughs> हाँ, शॉर्टकट।
सुबह जब मैं नाश्ता करता हूँ तो इस तरह करता हूँ कि पराठे नहीं खाता हूँ, ठीक है, ब्रेड्स खाता हूँ जी, बटर खा थोड़ा बहुत यूज़ कर लिया।
अच्छा।
इसके अलावा फ्रेश जूसेस हो गए,
अच्छा, मैंने तो ये सुना है कि जो रेसलर होते हैं जिन्हें मुकाबला वगैरह करना होता है तो वो बड़े देसी घी खा रहे होते हैं और वो ड्राई फ्रूट ले रहे होते हैं, ये ये चीज़ें आप लोग भी लेते हैं?
ड्राई फ्रूट्स मैं यूज़ करता हूँ, लेकिन ये देसी घी वगैरह मैं और यहाँ कराची में मिलता भी तो नहीं है। और <laughs> अगर और वही बात आ जाती है, अगर मैं अपना वेट बढ़ा लूँगा तो फिर मेरे लिए जो मैं करता हूँ वो मुझसे नहीं होगा, क्योंकि मेरा जो करेक्टर है, फिर मैंने आपको बताया हाई फ्लाइंग थोड़ी
ये भी तो एक किल्लत है ना हमारे पास। ओके। अच्छा, वेट कॉन्शियस बहुत ज़्यादा है
इसमें मैं एक चीज़ जी ऐड करूँ।
बहुत ज़रूरी है, फिटनेस ज़रूरी है।
क्योंकि मैं नोट कर रही हूँ कि आप अपने वेट के बारे में बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं।
जी।
जी बिल्कुल, अभी आप कहीं भी आप देख लेना तो जो करना चाहता है ना इंसान, फिट फिट जो बंदा होता है, जैसे वही बैक फ्लिप की मिसाल दूंगा तो 90 केजी वाला नहीं कर सकता, लेकिन 70 केजी वाला आराम से कर लेता है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो कुछ इस तरह की चीज़ें होती हैं जो जिसके लिए वेट कम करना बहुत ज़रूरी होता है। जी।
अच्छा, तो मीन्स कि आप अपने वेट का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं।
मैं अपनी फिटनेस का बहुत ख्याल रखता हूँ, ना वेट गिरने देता हूँ ना कम होने देता हूँ।
अच्छा।
इसमें एक चीज़ मैं ऐड करूँगा मैं।
अच्छा, ये बड़ा मुश्किल नहीं है कि वेट को एक ही जगह पे आपने स्टे करवाना है?
एक जगह ये बहुत मुश्किल काम है, इसके अंदर आप रूटीन चेंज नहीं कर सकते हो। इसके अंदर जो आपकी डेली रूटीन है उसके ऊपर आपने चलना है।
मतलब डेली अगर आप एक अजीब सा वो कुछ पका हुआ खा रहे तो आपको डेली वही खाना है और उसको चेंज नहीं करेंगे।
जी बिल्कुल, चेंज नहीं कर सकते।
मैम इसके अंदर इसके अंदर मैं एक, जी एक चीज़ ऐड करूँगा एज अ लाइफ कोच।
ये तो बड़ा मुश्किल काम नहीं है Wrestling? जी।
हम भी लोगों को ये बताते हैं कि आपने किस तरह से खाना है। देखिए जितनी भी प्रोसेस्ड चीज़ें हैं जो प्रोसेस के थ्रू होकर आई हैं वो आप ना खाएं, बिल्कुल ना खाएं।
हाँ। हम्म। अच्छा, वो ना खाएं। ओके।
जो चीज़ भी प्रोसेस है, इवन बिस्किट भी प्रोसेस होकर आया हुआ है उसमें केमिकल्स इस्तेमाल हुए हैं।
हम्म हम्म। ओ।
पेप्सी इस्तेमाल ना करें, बिरयानी इस्तेमाल ना करें, जंक फूड इस्तेमाल ना करें, नेचुरल चीज़ें खाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इवन वेजिटेबल में हम गलती करते हैं, वेजिटेबल को भी हमें हाँ स्टीम करके खाना चाहिए। अगर हम उसको ज़्यादा कुक कर लेते हैं तो उसके जो एंजाइम्स हैं हम जला देते हैं।
हम्म, राइट। हम्म।
और ऑयल कम इस्तेमाल करना चाहिए, कुकिंग ऑयल उसके अंदर ट्रांस फैटी एसिड्स होते हैं, वो वो उस वो आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं है।
हम्म। हम्म।
देसी घी इस्तेमाल करें, मक्खन इस्तेमाल करें।
आप भी देसी घी से बनी हुई चीज़ें खाते हैं?
देसी घी से बनी हुई कुछ चीज़ें जैसे घर में आता तो है, लेकिन मैं पराठे नहीं खाता हूँ। और ना मैं जैसे मैं अंडा भी खाता हूँ ना बॉयल,
जी।
हम्म।
तो उसकी जो येलो होती है वो निकाल देता हूँ, उसकी जो जी, क्योंकि वो फैट पोल्यूशन बॉडी में पैदा करती है, फैट।
हम्म। मीन्स के जर्दी आप उसकी निकाल देते हैं। अच्छा, ये भी होता है?
जी बिल्कुल ऐसा होता है।
My God!
तो अगर मैं दस अंडे खा रहा हूँ, एग्जांपल दे रहा हूँ, तो उसकी जो येलो है मैं निकाल दूंगा उसकी,
हाँ, हाँ। तो वो कहाँ करेंगे आप उसको, क्या अगले साल इस्तेमाल करेंगे?
नहीं वो वेस्ट हो जाती है, वेस्ट हो जाती है, कहीं और यूज़ कर ले करना चाहे बंदा, लेकिन वो वेस्ट हो जाती है, मतलब मेरे लिए वो नुकसानदेह है, क्योंकि फिटनेस का फिर
हुँ। ओके। नहीं, मैं आपसे मैंने पहले भी ये क्वेश्चन किया था कि अपने वेट को एक ही जगह पे स्टे करवाना बहुत मुश्किल तरीन काम है। तो इसके लिए क्या वर्कआउट बहुत ज़्यादा होता है, डाइट का बहुत ज़्यादा ख़्याल है, सोने जागने का भी कोई आपका है ऐसे सीन इस तरह से?
वर्कआउट। जी बिल्कुल। नींद तो वैसे तो लेनी चाहिए, कम से कम छः घंटे नींद लेनी चाहिए, फिर वर्कआउट तो लाजमी है।
बिल्कुल।
जी।
अच्छा, वो दिन में कितनी कितना टाइम करते हैं आप?
तकरीबन तीन तीन घंटे करता हूँ जी, दो घंटे जी शाम को, और Wrestling की ट्रेनिंग उसमें अलग है।
3 घंटे डेली? ओके।
जी, Wrestling ट्रेनिंग अलग है, वो दो घंटे अलग क्लास होती है, जिसके अंदर खाली Wrestling की क्लास होती है, जो मूव सेट्स वगैरह होते हैं, अपनी प्रैक्टिस जो होती है Wrestling की होती है वो, मतलब पाँच घंटे एक्टिविटी में गुजर जाते हैं मेरे दिन के।
हुँ। ओके। देखें जी, कोई भी काम है, किसी भी फ़ील्ड में आप हैं, तो आपको मेहनत तो लाज़मी करनी है। आप जितनी ज़्यादा मेहनत करेंगे, उतने ज़्यादा स्टेबल होंगे, उतना ज़्यादा आपको कामयाबी मिलेगी। नवीद, कोई लास्ट जो अपने यंगस्टर्स को आप कहना चाहें, जो Wrestling में आना चाहते हैं, जिन्हें शौक़ है और उनके पास प्लेटफ़ॉर्म नहीं है, तो उन्हें क्या मैसेज देंगे आप?
जी। तो Wrestling में अगर उन आना चाहते हैं तो सीधा सीधा मैसेज यही है कि जो हमारी कंपनी आर ई डब्ल्यू, ये इतना बड़ा प्लेटफॉर्म पाकिस्तान में आ ही नहीं सकता है।
हुँ।
जितनी मेहनत ये आर ई डब्ल्यू की ऑर्गेनाइजेशन कर रही है ना, इतनी मेहनत अगर हमारे जो पॉलिटिशियंस करें तो पाकिस्तान कहाँ से कहाँ पहुँच जाए।
वो करें तो अब पाकिस्तान पता नहीं कहाँ चला जाएगा।
तो आप आना चाहते हैं तो हमारा पेज है फेसबुक के ऊपर भी आर ई डब्ल्यू के नाम से, रिवोल्यूशन स्टूडेंट Wrestling, तो उसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं बहुत आराम से। कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको वहीं मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते।
हुँ। अच्छा जी, जितने भी लड़के हैं, जितने भी यंगस्टर्स, जितने भी बॉयज़ हैं, जो बॉस Wrestling करना चाहते हैं, जो वो इनके पेज को ज्वाइन करें तो इनको जो अच्छे से पता चल जाएगा कि किस तरह से वो इस फील्ड में आ सकते हैं। असलम साहब, कोई लास्ट मैसेज आप अपने स्टूडेंट्स को देना चाहें, पब्लिक को देना चाहें, in as a life coach?
जी जी। आ, देखें आ, बच्चे स्ट्रगल कर रहे हैं, स्टूडेंट्स हमारे जो हैं, मेरा ख्याल से एक रीज़न ये भी है कि शायद एज अ टीचर्स हम लोग उनको लर्निंग स्किल्स नहीं है डेवलप कर सके।
हम्म। हम्म।
आ, अब ज़रूरत है लाइफ कोचेस की, आप ताकि बच्चों के साथ आपके बैठें। बहुत सारी चीज़ें बच्चे पेरेंट्स के साथ नहीं शेयर करते, वो अपने कोचेस के साथ शेयर कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
कोचेज़ उनसे सवाल करेंगे, उनको एक्सप्लोर करेंगे कि आपका बच्चा क्या टैलेंट है उसके अंदर, उसकी रिपोर्ट कोच आपको बना के दे सकता है।
हम्म।
बच्चे को जो वो करना चाह रहा है, जो उसका पैशन है, जो उसका इंटरेस्ट है, उसको और स्ट्रॉन्ग करें थ्रू द लाइफ कोचेस।
हम्म।
बहुत सी सारी चीज़ें आपके बच्चे के अंदर है, डिस्कवर डिस्कवरी, क्योंकि each individual is a universe in itself.
राइट।
आप मौका दें, ताकि जो लाइफ कोचेज उनको एक्सप्लोर करें, आपके बच्चे की जो स्ट्रेंथ है उनको मज़ीद स्ट्रॉन्ग करें और ताकि आपके बच्चे वर्ल्ड क्लास बने। हमारे सब लोग जितने भी बच्चे हैं, मैं सब पेरेंट्स उसको कहना चाह रहा हूँ, हमारे बच्चे, हर बच्चे के अंदर अल्लाह ताला ने वो सलाहियतें डाली हैं। हर बच्चा हमारा जो है वो आउटस्टैंडिंग है, वर्ल्ड क्लास है, बन सकता है, लेकिन उसके लिए हम सब लोगों को सीरियसली इन चीज़ों को देखना पड़ेगा।
बिल्कुल।
अब लाइफ कोचेस को इन्वॉल्व करना पड़ेगा।
बिल्कुल।
Thank you,
Thank you so much Aslam साहब, आपने बड़ा अच्छा मैसेज दिया। एक छोटी सी कोशिश की, एक ज़बरदस्त किस्म का फ्यूजन करने की कोशिश की मैंने कि हमारे पास मौजूद थे नवीद हाशमी पाकिस्तान से ब्लॉग टू Wrestling कि किस तरह से वो Wrestling में आना चाहिए, जानने की कोशिश की हमने और काफ़ी हद तक उनकी डाइट के बारे में, सारी चीज़ों के बारे में आपको मैंने बताया। छोटी सी गपशप की, हमारे साथ असलम साहब मौजूद थे life coach. Thank you so much Aslam साहब, आपने तशरीफ़ लाए।
बहुत बहुत शुक्रिया, thank you आपका बुलाने के लिए, बहुत शुक्रिया।
Thank you so much Naveed. अच्छा नाज़रीन, कोई भी चीज़ अगर आपको करना चाहते हैं, आपको आगे बढ़ने के लिए उस पर टाइम तो आपको देना पड़ेगा, चाहे फिर वो Wrestling है, वो आपका Education है, आप किसी भी फील्ड में हैं, आपको उस पर मेहनत ज़रूर करनी पड़ती है। जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे, उसके बारे में जानेंगे नहीं, तो आगे नहीं बढ़ सकते। इस छोटे से मैसेज के साथ कि अपने सुनने समझने की सलाहियत को बढ़ाएं, न सिर्फ अच्छा सोचें बल्कि अपने लिए अच्छा सोचें, दूसरों के लिए भी अच्छा सोचें। इसी मैसेज के साथ कोमल नकवी को दीजिए इजाज़त। नेक्स्ट टाइम आपसे फिर किसी अच्छे से मेहमान के साथ मुलाकात होगी। सो अल्लाह हाफिज़।